नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल crazyindia पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। सिर्फ हस्त मुद्राओं द्वारा लगभग सौ रोगों का इलाज संभव है, वो भी आपके हाथों में। जानना चाहोगे कैसे? दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारी YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकॉन है आप उसके ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी, जिसे देखकर आप अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। दोस्तों, एक कहावत है, हींग लगे ना फ़िटकरी, अर्थात यदि बिना औषधि या दवाइयों के हम स्वस्थ रहें, अगर हमें कोई रोग न हो तो इसमें क्या बुराई है। अगर आप भी चाहते हो तो सिर्फ अपने हाथों की उंगलियों अर्थात हस्त मुद्राओं द्वारा यह सब संभव है। अब आप खुद अचरज में पड़ गए होंगे कि यह कैसे हो सकता है। यकीन ना हो तो आजमा कर देख लीजिए, लाभ अवश्य होगा, लेकिन जैसा हम इस वीडियो में बता रहे हैं आपको ठीक वैसा ही योग करना होगा। हमारा शरीर अनंत रहस्यों से भरा हुआ है। शरीर को स्वस्थ बनाए रखने की शक्ति शरीर में ही है, बस जरूरत है उसे जानकर अभ्यास करने की। शरीर पंचतत्वों पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश से मिलकर बना है। जब तक शरीर में ये तत्व संतुलित रहते हैं तब तक शरीर निरोगी रहता है। यदि इन तत्वों में असंतुलन हो जाए तो बहुत सारे प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। इन तत्वों को हम यदि पुनः संतुलित कर दें तो शरीर निरोगी हो जाता है। हस्त मुद्रा चिकित्सा के अनुसार हाथ की पांचों उंगलियां पांचों तत्वों का प्रतिनिधित्व करती हैं और ब्रह्मांडीय ऊर्जा के माध्यम से इन तत्वों का बल देती हैं। अंगूठे में अग्निदेव, तर्जनी में वायु तत्व, मध्यमा में आकाश तत्व, अनामिका में पृथ्वी तत्व व कनिष्ठा में जल तत्व की ऊर्जा का केंद्र है। इस प्रकार उंगलियों को आपस में मिलाकर मुद्राओं को बनाया जाता है। हमारे ऋषियों ने इस रहस्यों को साधना के द्वारा जाना और इसका प्रचार प्रसार किया, जिसके प्रतिदिन अभ्यास से व्यक्ति रोग मुक्त होकर स्वस्थ हो जाता है और उसे किसी भी तरह की दवाइयों की जरूरत नहीं पड़ती। ये अद्भुत मुद्राएं करते ही अपना असर दिखना शुरू हो जाता है। पद्मासन, सुखासन, वज्रासन में करने से जिस रोग के लिए जो मुद्रा वर्णित है उसको उस भाव में करें मेरा रोग ठीक हो रहा है। तब ये मुद्राएं शीघ्रता से रोग को दूर करने में लग जाती हैं। बिना भाव के लाभ अधिक नहीं मिल पाता। दिन में 20 से 30 मिनट तक एक मुद्रा को किया जाए तो पूरा लाभ प्राप्त होता है। एक बार में न हो सके तो 2-3 बार में कर लें। किसी भी मुद्रा में जिन उंगलियों का प्रयोग नहीं करते उन्हें सीधा करके रख लेते हैं और हथेली को थोड़ा टाइट रखते हैं। यूं तो मुद्राओं की संख्या अनेक है, किंतु हम यहाँ आपके लिए जो सबसे उपयोगी मुद्राएं हैं उनके बारे में आपको बता रहे हैं और उनके साथ में आपको चित्र भी दिखा रहे हैं, जिसे देखकर आप आसानी से समझ सकते हैं और उसी रूप में अपनी उंगलियों के द्वारा आप इसको कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं उनके बारे में। विधि: अंगूठे को तर्जनी उंगली के सिरे पर लगाएं, वह बाकी तीनों उंगलियां सीधी रहेंगी। इससे क्या लाभ होगा? मस्तिष्क के स्नायु को बल देकर यह स्मरण शक्ति, एकाग्रता शक्ति, संकल्प शक्ति को बढ़ाती है, बुद्धि का विकास करती है, पढ़ाई में मन लगने लगता है, सिरदर्द व नींद न आना दूर होता है, मन की चंचलता दूर होकर क्रोध, चिड़चिड़ापन, तनाव, चिंता को दूर कर व्यक्ति को आध्यात्मिक बना देता है। दोस्तों, इसके साथ आपको सात्विक भोजन करने की सलाह दी जाती है। दूसरी विधि, अनामिका उंगली को अंगूठे के अग्रभाग से लगाकर बाकी उंगलियां सीधी रखें। इससे क्या लाभ होगा? दुर्बलता को दूर कर वजन को बढ़ाती है, शरीर में स्फूर्ति, कांति व तेज बढ़ाकर जीवन शक्ति का विकास करती है, वह पाचन तंत्र को स्वस्थ बनाती है। अब जानते हैं अगली विधि, कनिष्ठा उंगली को अंगूठे के अग्रभाग पर लगाकर बाकी उंगलियों को सीधा रखने से बनती है। इससे लाभ होगा। चर्म रोग, रक्त विकार दूर करती है, शरीर में रूखापन दूर कर त्वचा को चमकीली व मुलायम बनाती है, चेहरे की सुंदरता को बढ़ा देती है। दोस्तों, इसमें विशेष है कफ प्रकृति वाले व्यक्ति इसका अभ्यास ज्यादा न करें। अगली विधि, तर्जनी उंगली को मोड़कर अंगूठे के मूल में लगाकर हल्का सा दबाएं, बाकी उंगलियां सीधी रखें। इससे लाभ होगा। वात रोगों में विशेष लाभकारी है, वायु को शांत करती है, साइटिका, कमर दर्द, गर्दन दर्द, गठिया, लकवा, जोड़ों का दर्द और घुटनों का दर्द दूर करती है। अगली विधि, मध्यमा उंगली को मोड़कर अंगूठे के मूल में लगाकर अंगूठे से दबाएं, वह बाकी उंगलियां सीधी रखें। इससे लाभ होगा। गले के रोग व थायराइड में लाभकारी है, दांत मजबूत होते हैं, कर्ण रोगों में लाभकारी है। अगली विधि, अनामिका उंगली को अंगूठे के मूल में लगाकर अंगूठे से दबाकर बाकी उंगलियों को सीधा करके रखें। इससे फायदा होगा। मोटापा कम करती है, वजन को घटाने वाली है, शरीर में उष्णता बढ़ाती है, शक्ति का विकास करती है, कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, मधुमेह व लीवर के रोग में बहुत अधिक लाभ पहुंचाती है, शरीर को संतुलित बना देती है।
दोस्तों, इसमें विशेष है, कमजोर व्यक्ति इसका अभ्यास न करें, गर्मी में भी इसका, इसको आप ज़्यादा न करें। अगली विधि, अनामिका तथा कनिष्ठा उंगलियों को अंगूठे के अग्रभाग पर लगाकर बाकी दोनों उंगलियों को सीधा रखें। इससे फायदा होगा आपको, मन को शांत कर शरीर की दुर्बलता को दूर करती है, रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ा देती है, नेत्र ज्योति को बढ़ाती है। इससे हमारी आंखों पर से चश्मा भी उतर जाता है अगर हम इसका लगातार प्रयोग करते हैं। थकान दूर कर शरीर में तरोताजगी देती है, त्वचा व आंखों को निर्मल बना देती है, विटामिन की कमी को पूरी करती है। दोस्तों, अगर हम इसका कंटिन्यू अभ्यास करते हैं तो इससे हमारे शरीर को बहुत अधिक फायदे होते हैं और खासकर उंगलियों को। अगली विधि, मध्यमा तथा अनामिका उंगलियों को अंगूठे के अग्रभाग से लगाकर बाकी उंगलियों को सीधी रखें। इससे फायदा होगा कब्ज, मधुमेह, किडनी विकार, वायु विकार, बवासीर को दूर करती है, शरीर को शुद्ध कर नाड़ी दोषों को दूर कर देती है, मूत्र का अवरोध दूर कर दांतों को मजबूत बनाती है और पसीना भी लेकर आती है। दोस्तों, इसमें विशेष यह मुद्रा मूत्र अधिक ला-, लाती है। इसका प्रयोग करने से आपको ज़्यादा मूत्र होगा तो आप इसको इस हिसाब से करें। अगली विधि, यह मुद्रा तर्जनी उंगली को अंगूठे के मूल में लगाकर मध्यमा व अनामिका उंगलियों को अंगूठे के अग्रभाग पर लगाकर छोटी उंगली को सीधा करके बनती है। इससे लाभ होगा, हृदय रोगों में विशेष रूप से लाभकारी है। प्रतिदिन 10 से 15 मिनट इसके अभ्यास से हृदय मजबूत होता है। दिल का दौरा पड़ते ही इसको करने से आराम मिलता है। गैस बनना, सिर दर्द, अस्थमा व उच्च रक्तचाप में लाभकारी है। सीढ़ियों पर चढ़ने से पहले अगर इसको लगाकर चढ़ा जाए तो सांस नहीं फूलती। अगली विधि, दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में फंसाकर बांधकर बाएं हाथ के अंगूठे को खड़ा रखें। इससे फायदा होगा, सर्दी जुकाम, खांसी, अस्थमा, निम्न रक्तचाप को दूर कर शरीर की गर्मी को बढ़ा देती है, कफ को सुखाने का काम करती है। इसमें विशेष है, आवश्यकता होने पर ही आप इसको करें, अनावश्यक रूप से न करें। अगर आपको इनमें से किसी रोग की शिकायत है तब आप इसको आजमाएं, अन्यथा इसको रहने दें और बाकी को आजमाएं। तो दोस्तों, आप भी इन मुद्राओं को, हस्त मुद्राओं को अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, जिसकी आपको अधिक जरूरत है उसको आप कर सकते हैं और इससे आप निरोगी बन सकते हैं। 100 से अधिक बीमारियों का नाश कर सकते हैं, वो भी बिना दवाइयों और बिना डॉक्टरों की मदद के। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, कि अगर आप हमारी सभी वीडियो को एक स्थान पर ही देखना चाहते हैं, जिससे कि आपको हमारी सभी वीडियो एक स्थान पर ही मिल जाएं, तो आप हमारे मोबाइल ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। health इंडिया, Crazyindia और ओनली इन आयुर्वेदा को आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप हमारी सभी वीडियो को एक स्थान पर ही देख सकते हैं, जिससे कि आपका डाटा भी कम लगेगा और आप सभी वीडियो का एंजॉय से देख भी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।